क्या sumbul touqeer khan का शो kavya ek zazba ek junoon होने वाला है Offair? sumbul touqeer khan ने दिया इस पर अपना रिएक्शन। बिग बॉस खत्म होने के बाद sumbul touqeer khan एक शो में नजर आई जिसका नाम है kavya ek zazba ek junoon। शो में kavya का रोल प्ले करती हुई सुंबुल नजर आती है जो कि एक आईएएस ऑफिसर है और उनकी शादी पॉलिटिशियन के बेटे से हो जाती है। इस शो में sumbul touqeer khan किस तरीके से अपनी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को मैनेज कर रही है ये फैंस को देखने को मिलता है। सुंबुल का ये अवतार फैंस को काफी ज्यादा पसंद भी आ रहा है। आपको बता दें सुंबुल इस शो में मिशकात के साथ में लीड रोल प्ले करती हुई नजर आ रही है और दोनों की केमिस्ट्री भी फैंस को काफी ज्यादा पसंद आती है। अब हाल फिलहाल में ही खबरें सामने आई थी कि आईपीएल 2024 से पहले कई सारे शोज जो है वो मेकर्स बंद करने वाले हैं और उसी में से एक शो होगा kavya। जी हाँ, यहाँ पर खबरें जो सामने आई थी उनमें यह दावा किया गया था कि आईपीएल 2024 के शुरू होने से पहले sumbul touqeer khan के शो kavya ek zazba ek junoon को Offair कर दिया जाएगा। अब इन्हीं सारी चीजों से रिलेटेड सवाल भी sumbul touqeer khan से एक लेटेस्ट इंटरव्यू में पूछा गया। इस पर सुंबुल ने अपना रिएक्शन भी दिया है। जब सुंबुल से सवाल किया गया कि उनका शो kavya के Offair होने वाला है तो इसका जवाब देते हुए sumbul touqeer khan ने कहा कि जो भी रूमर्स आ रही हैं, ये सारी जो भी खबरें हैं, ये सभी बेसलेस है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। हमारे शो को फैंस जो है वो काफी ज्यादा पसंद कर रहे हैं, ऐसे में हमारा शो Offair क्यों होगा और अगर ऐसा कुछ होता तो मैं खुद अपने फैंस को बताती। sumbul touqeer khan ने आगे ये भी कहा कि मेरे फैंस को बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मेरा ये शो अभी तो बिल्कुल भी बंद नहीं होने वाला है। मैं अभी ऐसे ही आऊंगी और अपने फैंस को एंटरटेन करती रहूंगी। वेल, आपका sumbul touqeer khan के दिए इस रिएक्शन पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।